Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज बनाएँगे गर्मा गर्म आलू का पराठा। आपने बहुत सारे तरीके के आलू के पराठे खाएँगे, लेकिन बिलीव मी, अगर आपने ये वाले आलू के पराठे खा लिए ना तो आपको सही तरह मज़ा आ जाएगी और इसी तरीके से बनाओगे। और इसमें बहुत अच्छे से बनाए तो अगर आपको एकदम टेस्टी और क्रिस्पी बाज़ार जैसा आलू पराठा बनाना है तो प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखना, बीच में स्किप मत करना। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे तेल लिया है। ये तेल थोड़ा सा ब्लैक दिख रहा है क्योंकि कल मैंने इसको यूज़ किया था। उसके बाद इसमें डालेंगे ज़ीरा। और हाँ, अगर चैनल पर हैं तो please like share and subscribe करना। उसके बाद मैंने मिर्ची डाली थी और मिर्ची डाल के धीमी आँच पे इसको थोड़ा सा भून लेंगे और फिर हल्दी डाला है। हल्दी तेल में हमेशा डाली ताकि कच्ची ना रहे। उसके बाद गरम मसाला और बस अब इसमें जो है आलू मैंने खड़े ऐसे ही डाल दिए और प्लीज़ एंड तक देखना, मज़ा आ जाएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे नमक डाला है और नमक डाल के इसको चार से पाँच मिनट तक और धनिया डाल के अच्छे से इसको भुनेंगे मीडियम आँच पे, ताकि इस पर एक कोटिंग बन जाए, मतलब ब्राउन इस तरीके की, जो खाने में बहुत क्रिस्पी लगता है। अब इसको आराम से भुनेंगे इस तरह से। और थोड़ा सा मैंने खटाई डाला था और मैंने इसमें सोया भी डाला था क्योंकि मम्मी लेकर के आई थी। और कसूरी मेथी, ये मस्ट इंग्रेडिएंट है, आप ज़रूर डालिएगा अगर आपको एकदम बाज़ार जैसा जो ऑथेंटिक टेस्ट होता है वैसा चाहिए तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है जो कसूरी मेथी है। नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन ये इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसको आप इस तरह से खा सकते हैं। आलू लगभग एकदम तैयार हो गया। अब एकदम इसको क्या करेंगे, आ, मैंने पोटैटो मैशर से मैश किया था। आप ये कटोरी के पिछले हिस्से से या फिर जो ग्लास होती है उसके पिछले हिस्से से भी मैश कर सकते हैं। एकदम स्मूथ इसको बनाना है कि बीच में कोई भी गुठली ना रहे। ये पराठा बनाने का सबसे अच्छा तरी मतलब टिप बोल सकते हैं कि इसमें गुठली, जितना गुठली नहीं रहेगी आलू में उतना बढ़िया पराठा बनेगा। अब इसको अच्छे से स्टफ़ करेंगे, कोई कंजूसी नहीं करनी क्योंकि भैया घर पे बना रहे हैं और बहुत अच्छा लग रहा था। हम दोनों इसको अच्छे से स्टफ़ कर लेंगे। अब आता है इसका मेन पार्ट, इसको बहुत अच्छे से बंद करना है धीरे धीरे दबा दबा करके, ताकि जो हमारी स्टफिंग है वो कहीं से भी बाहर ना निकले। और इसको जिस तरह से मैंने वीडियो में दिखाया है, ये देखिए इस तरीके से इसको इस तरीके से बंद करना है, ऐसे करके धीरे धीरे अंगूठे और बाकी उंगलियों के बीच में रख के देखिए आराम से पोटली जैसा बनाएँगे और बाकी हिस्सा उसी में रख देंगे। अब इसको हल्का सा ऐसे दबा लेंगे। दबाने से होगा कि हमारी स्टफिंग जो है चारों तरफ फैल जाएगी। फिर थोड़ा सा सूखा आटा लगा करके इसको धीरे धीरे बेलेंगे, बहुत तेज़ नहीं बेलना ताकि हमारी चारों तरफ जो स्टफिंग है वो फैल जाए, हमारा पराठा जो है वो फटे भी नहीं। ये देखिए हमारा एकदम बढ़िया सा पराठा बन के जो तैयार हो गया। अब इसको तवे पे डाल देंगे और हमारा एक तरह से पराठा सिक गया है। अब इसमें लगाएँगे देसी घी घर का बना हुआ। अगर आप घी नहीं खाते तो आप बटर या फिर ऑलिव ऑयल या ऑयल, मस्टर्ड ऑयल किसी में भी बना सकते हो, जो भी आपकी प्रेफरेंस हो। ये तो अपने ऊपर है, कस्टमाइज़ करके बना सकते हैं। और ये देखिए हमारा पराठा अब दोनों तरफ से लगभग लगभग सिक गया। अभी पलटेंगे, देखिएगा बढ़िया भर भर के घी लगाएँगे। ये देखिए, ओह मज़ा आ गई देख के, एकदम क्रिस्पी करारा देख के। ये देखिए अब खाएंगे इसको गर्मा गर्म, इसको सर्व करेंगे चटनी के साथ। ये देखिए हमारा पराठा एकदम बन के तैयार है। और हाँ, चैनल पे अगर नए हो तो सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना पराठा कैसा बना था। Thank you and good day, bye.